हमने पूरे शहर को नमरिंग करवा दी है राजबियन साथ भी यह कह रहे हैं कि हमने ओड और इवन का इनको समझा दिया है कि दुकाने जिस तारिक को ओड होगी देट उसी दुका उसी तारिक को यानि की ओड ही दुकान खुलेंगी यहां यानि की सम यानि की आज संग्यान में ले रहे हैं अपना पूरा मामला कि आज ओड तारिक है और ओड तारिक को यानि की दुकाने ओड ही खुलनी चाहिए यह लेकिन पूरा बजार खुला है ये हम आपको बता रहे हैं कि और SDM, SHO, विकाज जी स्वम यानि की बजार के अंदर घुम घुम कर दुकाने बंद करवा रहे हैं और इनको संजा रहे हैं अब साथ ही ये कह रहे हैं कि ये आज हमारा पहला राउंड है इसलिए इनको कोई चलान बगएरा या इनको चिताव नहीं देखर खोड़ा जा रहा है देखिएगा कि ये अलर्ट जो ये दूसरा दिन है और कल सारी दुकाने खुली थी आज भी सारी दुकाने खुली हैं लेकिन आज परशासने कादिकारी मैदान में उतरे हैं जो कह रहे हैं कि हम आज केवल ओड ही दुकान खुलवाएंगे जैसा और कल जो 26 तारीक होगी तो उस दिन even होगी ऐसी दिमार्केशन की गई है तर आज कोई आपने पुरा घूम घूम के सारा सहर का जाइजा लिया है किसी दुकान पर एक्षिन भी हुआ है या एक बड़ी चिताम नहीं दिये फिलालाज राजिव जी हम एक्षिन भी लेंगे अभी लोग हमारे कहने से बंद कर रहे हैं और उमीद है कि कल दी लागू जो ना करेंगे अपने आपी लेकिन कल जो पाला नहीं करेगा उसी घृब्ड अपने आज डटें किया है इनको आपने आज बड़ा रोक का है संजाया भी मान जाओ जाओ यह संकर्मा प्रिक तुम्हों वाजे के लिए है तो अमीद है कल दे लोग जना वलेंटर ली आपकी बात को मानेंगे एंगे इनको मानना भी चाहिए बिकाल जी है आज एका अजिम साथ के साथ हाप है ठीक है आज जाने कि क्या लोग वागों ने दुकाने खोल होले के दिता जाने के साथ हमने को पता दिया है रहीं को समझा यह इवन और का फार्मूला है आप सभी दुकानों के फरेंग होती है आज अज-बेख जैसे आज पसिस है तो ओ्ड़ का ड़े है तो कल सबीस है इवन का ड़े है तो कल शब्यस हैं सब को समझा दिया यॉत लगे हम सूबह से कोबर करेंगे सामने मदूशाना दिखा रहे हैं यहां मदूशाना पर हर कोई यानि की कुछ ना कुछ लेने आता है विकाज़ यह मदूशाना खुली है बारा बजे मदूशाना बंद हो जाएगी आजिन साब खुद कड़े हैं और शायसिन सामने का आगी चलो मैं मजाग कर लेता हूं अब तो इतनी भी नहीं मिलती हैं में खाने में जितनी हम छोड़ दिया करते हैं तो मदूशाना बंद करती गई हैं बारा बजे तक यानि की जो लिकिर वेंड हैं इनके खोलने का आदेश है और मैं राजी बंसर आपको इस उमीद के साथ और अब अपारी भाईयों से यह निवेद करने में दन करूंगा कि आप प्रशाशनिक अधिकारियों का कहना माने ओड और इवन का मैं सपर्ष्ट किये देता हूं मेरे चैनल के माधन से जिस दिन पारीक ओड होगी उस दिन ओड दुपाने खुलेंगी ओड का मतलब है कि जो द दो से डिवाइड नहीं होता है अब जिस दिन पारीक दो से डिवाइड हो जाएगी इवन होगी तो उस दिन इवन की खुलेगी यह सपस्टने बेस है कल से एक्षिन होंगे मैं मेरे सहियोगी रभी सहने के साथ एडिटर अधे सहने के साथ देखते रहे हांसी के आवार